तो आज JMI PG Entrance Exam था जिसके अंदर काफी सारे सब्जेक्ट का Entrance Exam हुआ था, उसी में से MSC Physics के लिए भी आज ही Entrance Exam था, पेपर रिव्यू हम इस वीडियो में करने वाले हैं कि क्या किस तरह का पेपर था, easy था, tough था, moderate था, क्या expected cut-off रह सकता है और कितने questions PYQ में से repeat हुए, त करते हैं, तो सबसे पहले तो अगर मैं overall analysis करूं कि how was the paper, पेपर के अंदर जो total जो मैंने paper देखा है, उसके अंदर total जो question modern physics, modern physics में से अक्रम बात करें, तो total number of questions लगबागा आये थे 22, इक बर check कर ले ना, 21-22 क्यास पास question थे, quantum mechanics में से जिसमें से question आये थे 11, atomic में से question थे 5, nuclear physics में से चार question और special theory of relativity से लगबाग 2 क्यास पास question, अगर मैं quantum की बात करूं, तो quantum का मने आपको जो पीवाई की उच कराये थे, मैंने तब भी आपको बताया था कि quantum का paper tough आता है, जितने मैं करा रहा हूं उसमें से कर जाना, तो इसमें से आपको पीवाई की उच भी देखने इंके उपर questions वगेरा नहीं थे, atomic physics की बात करूं तो advanced atomic physics के question आये थे, advanced atomic physics के question थे, जो बहुर सा atomic model वगेरा है, वहाँ से questions नहीं थे, nuclear physics की बात करें तो यहाँ से भी जो nuclear physics, elementary basic nuclear physics होते है, वहाँ से question नहीं थे, advanced nuclear physics के question आये थे, special theory of relativity से simple जो question जैसे आते रहे हैं, उसी तरह के और और अगर बात करें modern physics की modern physics जिसने advanced खुड़ा बात पड़ा हुआ है nuclear atomic और quantum का जिसका waves का पार्ट अच्छा था इसने waves की questions की होए थे तो quantum के question उसके हो जगते तो moderate to tough मैं बोलूँगा जो modern physics का pattern तो modern का moderate to tough moderate to tough ठीक है तो यह moderate to tough अगर मैं EMT की बात करूँ EMT में लगभग 16 questions आए थे इसमें moderate to tough मोलेंगे जो शुरू के questions काफी questions जो इसमें थे वो बंदारे टाइप थे थे मतलब आप देखते ही आंस्वार लगा सकते हैं बागी जो EM guide waves है महां से question थे उसके अलावा polarization के question थे polarization के और जो dielectric है वो question repeat थे यानिकी PYQs में थे तो मैंने आपको कराया गूँ है तो लगभग 3-4 question यहां से PYQs में से आये थे EMT के अगर हम बात करें electronics और SSP यहने की solid state की बात करें तो लगभग total 18 question यहां से आये थे electronics में लगभग 8 question SSP में लगभग 10 question यहां पर सबस्यादा PYQs repeat हुए थे लगभग उसी तरह के question थे कुछ मिला मिला के questions आप कह सकते हो कि PYQs में से कुछ repeat थे पर वो जो options है वो मिला हुआ हुआ है पर अगर हम SHM और waves की बात करें तो लगभग 4 questions SHM और waves से और easy optics की बात करें तो चार के आसपास question moderate easy to moderate mechanics में total 15 से 16 question थे जिसमें से advanced mechanics के 5 question है moderate to tough था क्योंकि numerical वाले question काफी ज़्यादा थे यहां से mathematical physics तफ आये, mathematical physics जो आये था पेपर तफ था question function के 4 से 5 question थे बाकी के जो question थे वो भी probability के ज्यादा question रिकाए हुए थे, probability के question ज्यादा इस पेपर में थे stationary satellite वाला थे पी-वाई-क्यों का question थे मेरा कराय हुए तो फिर उसके बाद यहां पर EMT में लीनियर डाइलेक्ट्रिक वाला तीन और उसके बाद होगोजीनस और आइसोट्रॉपिक डाइलेक्ट्रिक वाला यह question मेरा आपको रहा हुए जो चार और उसके बाद यह जनराइस कॉडिनेट्ट्रिक वाला यह एडवांस मेकेनिक्स का फिर quantum का यह question मैं आपको कराया गूँ है शाहिदान फ़र इसका बंदभाई 8 आएगा यह question quantum का repeatable और मैंने कहा भी था पचास पर बोला था कि quantum के जो मैं करा रहा हूँ यह question कर जाना कि quantum का paper tough आता है ज्यादा तुम तुम से prepare करने की कोशिश करोगे उतना time था लिए फंटम के दो तीन question आपको देखने को मिल गए उसके अलावा अगर हम बात करें तो उसके बाद यह question था पर अगर तो अगर अवराल बात करें कि कितने पीवाई क्यूज रिपीट हुएते तो पीवाई की पीवाई क्यूज के थे एप दो तीन चार पांच छे साथ आट नो तस ग्यारा question तो यहां से मैंने आपको बता दी पीवाई क्यूज के जो रिपीट हुए थे बागी मैंने इतना ज कम से कम और बिल जाने चीव पीवाई क्यूज के बंदरा से सोला question मेरे समझ में जो पीवाई क्यूज अगर करके गए हो तो वहां से आयो पीवाई क्यूज कंफर्म आयो तो पेपर का जो लेवल था वो था क्या moderate to easy, moderate to tough पेपर का level और अब हम बात करें कि last year की जो cut-off रही ह पिछले 3-4 सालों की वो क्या रही है, तो अगर मैं 2000 सबसे पहले 19 की बात, 2019 के अंदर पेपर था easy, जब पेपर easy था तो जहांपर पहले seats का classification, जो categorization है वो देख लेते हैं कैसे जाता है, total number of seats होती है 40, 40 number of seats जो हैं कैसे divide होती है, कैसे इनको categorize किया जाता है, वो हम बात कर ल पीडी और यह ब्लाइंडेस लॉविजन फिर्ट पीडी पीडी और लोकोमोटर डिसाबिलिटी और फिर जाती पीडी और यहां कश्मीदी माइगरेंट वगरा करूलियां पर लग, 2019 में जनरल की जो cut-off थी वो 52.75 थी, मुसलिम मायनोरिटे की 45.50, मुसलिम OBC, मुसलिम हैस के बात करें, 2020 की cut-off की अगर आप देखो टो, जनरल की cut-off थी 45 ठीक था, । अघंपまぁुसलिम मायनोरिटे की बात करें, तो मुसलिम मायनोरिटे की इक बात करें थी 40.50 मुसलिम, मुसलिम हैस्ती के थी 37 माक्स, मुसलिम मुवझमिन 35.25 और अगर PWD, PD । की बात करें 39.50 यह कटॉफ था 2020 अगर मैं बात करूँ 2021 का जो जनरल का कटॉफ था वो 36.75 जनरल 2021 का वेपर कफ पेपर आया थो फिरकर हम बात करें मुस्लिम माइनोरिटी 31.75 मुस्लिम 27.5 कटॉफ था फिर अगर हम बात करें PWD की तो यहां पर PWD के अंदर ब्लाइंड लाव विजन तो 26.75 फिर उसी तरह से यह एक और PWD का है 22.75 और PD disability 30.5 यह कटॉफ था अगर मैं 2022 की बात करूँ तो 2025 में जनरल का कटॉफ गया था 37 यह जनरल का है आखी डीटेल्स में पास 2025 की है निए जो 2025 का जनरल का कटॉफ था इस बार भी जो पेपर है वो है moderate to tough पेपर जो है वो moderate to tough है moderate to tough है तो अगर मैं safer side के लिए बात करूँ इसके लिए safer side तो safer side for general जनरल के लिए मैं safer side बात करूँ तो 45 प्लस जनरल के लिए safer side लाकि चालिस के उपर भी हो सकता है पर बिल्कुल safer side की हाँ आपका होई रहे तो 45 प्लस पर आपका हो जाना चाहिए अगर मैं Muslim minority की बात करूँ Muslim minority Muslim minority की बात करूँ तो 40 प्लस पर आपका easily selection होना चाहिए Muslim OBC Muslim OBC की अगर हम बात करें तो ये 38 या 37 प्लस और 37 प्लस Muslim women की अगर हम बात करें Muslim women का जो यहां पर cut off रहना चाहिए वो approximately 38 के असपर्स होना चाहिए Muslim women ये मैंने बिल्कुल आपको safer side बता है और अगर आपको इसमें 3-4 number कम करना तब ये अगर आपको vary कराना हो safer side के लिए तो इसको आप 42 ले लो safer side के लिए 42 प्लस इसमें से 3-3 number कम पर हो 42 प्लस मतलब आपको 42 प्लस है तो भी आप safer side जा रहें यहां पर 37 प्लस यहां पर Muslim OBC के अगर हम बात करें तो यह 34 प्लस और यहां पर यह 34 तो यह cut off कुछ रह सकता है तो अपर side में यह यह जा सकता है तो इसके बीच में कहीं आपके marks अगर बन रहे हैं आप पेपर देखाया होंगी तो आप बंदाजा होगा तो इसके आपर आसपास ही यह जो है cut off energy है यहां पर SCST का reservation नहीं है यहां पर यह reservation जनरल उसके लावा Muslim minority Muslim OBC क्या होती है इतना मेरे को नहीं पता Muslim OBC और Muslim movement यह यहां पर cut off चलते हैं तो इस cut off में आगर आप आ रहे हैं तो देख लेना आप safer side में जा से हैं कि अगर paper solve कराने वाली बात है तो वो paper में भी solve क analysis for massive physics entrance और hopefully आपका जो exam है वो काफी अच्छा गया होगा और जो भी लोग इस video को देख रहे हैं comment में जरूर बताइए गया कि आपका exam कैसा गया है और क्या जो मेरा analysis है वो आपके according सही है या आपको paper easy लगा है या बहुत तफता तो वो भी आप जरूर इसमें comment में बताएं आपकी और अच्छे से इसका analysis हो सके और अच्छे से हम प्टाफ को predictors मेरा नेक्स वीडियो में till then thank you